ओके तो गाइस आज की वीडियो में स्पेशली बात करेंगे ब्लड लाइन के बारे में और रोमन वर्सेस कोडी का जो रेसलमेनिया 40 में जो मैच प्लान्स किए गए, क्या वो सच में होने वाला है या फिर रेसलमेनिया 40 में रोमन रेंस के कुछ अलग ही डायरेक्शन देखने को मिल सकते हैं। चलो इन सभी चीजों पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन अभी हम लोग बात करेंगे डब्ल्यू डब्ल्यू का इंडिया का जो शो था सुपरस्टार स्पेक्टिकल्स, उसको करवाने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू को कितना ज्यादा सफर करना पड़ा। तो आप लोग जान के हैरान हो जाओगे क्योंकि सिर्फ इनको आने आने में सोलह घंटे का टाइम लगा फ्लाइट से, और उसके बाद इनको ट्रैवल का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा इंडिया में भी। उसके बाद जस्ट जब जैसे ये फ्लाइट से उतरे ये सुपरस्टार डब्ल्यू डब्ल्यू के, उनको इंटरव्यू के लिए फिर मतलब मीडिया से इन सब में बिजी हो गए। उसके जस्ट बाद फिर इवेंट हुआ और गाइस इवेंट के बाद ये जब इतने ज़्यादा टायर्ड हो गए उसके बाद इनको वापस अपनी कंट्री पैकअप हुआ और 16 घंटे के वापस से ये अपनी फिर फ्लाइट पकड़े और यूएसए में पहुंचे जस्ट 16 घंटे बाद। तो डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार बनना बहुत आसान नहीं होता। हाँ वैसे उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो मतलब ट्रैवल के शौकीन है, जो कि इधर उधर जाना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार बनना, इधर उधर जाना, इतना लंबे लंबे ट्रैवल करके उसके बाद फिर रेसलिंग करना, उसके बाद फिर पैकअप, फिर वापस अपनी कंट्री आना, ये थोड़ा सा टफ हो जाता है उन लोगों के लिए।
लेकिन फिर भी
चलो गाइस, जैसे कि मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में बोला था, आज स्पेशली ब्लड लाइन के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जे उसो की सिनेरियो को लेके। तो गाइस जैसे कि जे उसो स्मैकडाउन से अब रॉ में आ चुके हैं और रॉ में आते ही भाई उनके इतने सारे दुश्मन बन गए जो कि ब्लड लाइन में उन्होंने इतने पिछले पास्ट मतलब <laughs> सालों में इतने जो कांड किए थे ना उसका सारा बदला जितने भी रॉ ब्रांड के सुपरस्टार है ना, Drew McIntyre, Sami Zayn and Kevin Owens और आप लोग के जजमेंट डे, ये सारा उनसे ना कुछ ना कुछ रीजन से ऑफेंड है और इसलिए अभी जे उसो से कोई सही से बनती भी नहीं है, ठीक है। लेकिन ये तो हो गई जे उसो की बात, लेकिन आप लोग को पता है जे उसो अभी रॉ में आप लोग को जो देखने को मिल रही है, जो इस, उनकी स्टोरी लाइन चल रही है, जो कि फैंस काफ़ी इंटरेस्टेड भी लग रहे हैं, लेकिन ये ज़्यादा दिन तक चलने नहीं वाले क्योंकि जे उसो वापस आप लोग के स्मैकडाउन में जाएंगे और ये सब अभी दिखाने को है कि जे उसो रॉ में आ गए, ब्लड लाइन से अलग हो चुके, अब वो सोलो कर रहे हैं, बट एट the end उनको जाना स्मैकडाउन में और उसके बाद जे उसो वर्सेस जिमी उसो का मैच में भी आप लोग को रॉयल रंबल या फिर आप लोग को रेसलमेनिया में इनकी फ्यूड देखने को मिलेगी। और आप लोग सोच रहे होंगे अभी डब्ल्यू डब्ल्यू इस मैच को क्यों नहीं करवा रही, तो देखो अभी ऐसा कोई बड़ा मैच I mean बड़ा पेपर व्यू है नहीं नज़दीक, और रेसलमेनिया में ये मैच होता है तो बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि ये वैसे भी बहुत ज़्यादा मोस्ट अवेटेड मैचेस है जो फैंस देखना चाहते हैं। तो इसी चीज़ को देखते हुए डब्ल्यू डब्ल्यू के भी प्लान्स हो सकते हैं कि रेसलमेनिया में इस मैच को करवाए तो जो कार्ड होता है वो भी थोड़ा बड़ा हो जाएगा रेसलमेनिया का इस बार का। तो यस गाइस, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, तो मे बी या फिर आप लोग को रेसलमेनिया के आसपास या फिर रॉयल रंबल के आसपास आप लोग को जे उसो वापस से स्मैकडाउन में जाएंगे एंड ब्लड लाइन के साथ वापस अपनी स्टोरी लाइन कंटिन्यू करेंगे। चलो अब बात करते हैं रोमन रेंस के बारे में, और रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अभी भी रोमन रेंस के जो प्लान्स है वो कोडी रोड्स के साथ है। कोडी रोड्स जो अपनी स्टोरी जो फिनिश करना चाहते हैं वो अभी तक कंटिन्यू है, ये अभी तक कुछ ऐसा नहीं हुआ कि स्टोरी जो है वो अभी रुक चुकी है। ये जो आप लोगों ने देखा कोडी रोड्स ने ब्रॉक लेसनर को हराई, कोडी रोड्स को बिल्ड किया गया। इसका मतलब जो रेसलमेनिया में कोडी रोड्स रोमन रेंस से जो हारे थे, उन्होंने जो ब्रॉक लेसनर को हराया उसके बाद वो वापस से स्ट्रांग हो गए और इस बार और भी ज्यादा पावरफुल हो गए। तो इस चीज से हमें पता लगता है कि अभी भी W W Cody Rhodes versus Roman Reigns का मैच प्लान कर रही है फॉर रेसलमेनिया 40। ऑल्सो गाइस अगर ये मैच होता है तो ये नोट करने वाली चीज है कि रोमन वर्सेस कोडी का ये सेकंड मैच है और कोडी रोड्स के लिए इस मैच को जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस मैच में कोडी रोड्स का जो पारा है वो थोड़ा सा भारी रहेगा, एंड मे बी इस बार रोमन रेंस को वो हरा के अपनी undisputed championship I mean Roman Reigns के अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप अपने साथ ले जाएंगे। वैसे आप लोग इसमें क्या मानना है, कोडी वर्सेस रोमन का मैच आप लोग देखना चाहते हो या फिर नेक्स्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग या फिर CM Punk versus Roman Reigns के भी मैच प्लान्स हो रहे हैं। रॉयल रंबल में सीएम पंक का रिटर्न हो सकता है और वहां से ये स्पेकुलेशन लगाई जा रही है कि वो रॉयल रंबल को जीतने के बाद वो रोमन रेंस को चैलेंज करेंगे। और यार ये भी बहुत ही ज़्यादा बड़ा मैच है अगर Roman versus CM Punk for undisputed championship WrestleMania 40 में होता है। चलो गाइस ये वीडियो यहीं तक थी, आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दो और इंस्टा एंड ट्विटर पर मुझे फॉलो कर लो। चलो गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों को किसी नेक्स्ट वीडियो में।